Hello friends, SG knitting and crafts. Friends, ये एक मैंने Designer Socks बनाई है, बहुत ही प्यारी सॉक्स बनी है, देख लीजिए। दो कलर में मैंने इसको तैयार किया है, बहुत ही इजी ढंग से। आगे आप video में देखोगे कि इसको मैंने कैसे बनाया है। इसमें मैंने डिज़ाइन भी दिया है और एड़ी भी बनाई है और आगे जी पंजे की शेप दी है और जहाँ जी मैंने पट्टी भी लगाई है। तो जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और video को शेयर कर दीजिए। और आपको सॉक्स कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में बताइए और video को लाइक भी कीजिए। और इसकी शेप कुछ बन के ऐसी आती है, ये देख लीजिए, ये एड़ी है, आगे ये पंजे की शेप है, बहुत ही प्यारी बनी है। तो चलिए फ्रेंड्स पे आगे video में देखते हैं इस सॉक्स को हम कैसे बनाएंगे। फ्रेंड्स, सॉक्स को बनाने के लिए जी मैंने दो कलर लिए हैं, जी वाइट और येलो। ये वर्धमान की मैंने वूल ली है और इसको आप 9 नंबर और 10 नंबर की सिलाई पर बना सकते हैं। तो सबसे पहले आपने सिलाई में 49 फंदे डाल लेने हैं। ये 6 नंबर का साइज़ है। 49 फंदे डाल के एक सीधा एक उल्टे का मैंने 4 सिलाई का border लगा लिया है। तो अभी 4 सिलाई border बनाने के बाद जहां हम डिज़ाइन स्टार्ट करेंगे ये वाइट कलर से। तो अगर आपने और ज़्यादा लेंथ बढ़ानी है तो इस border को आप डबल भी कर सकते हैं। तो डिज़ाइन की फर्स्ट सिलाई, पहला फंदा हम उतारेंगे, स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे, धागे को पीछे करना है, 5 फंदे सीधे बनाने हैं, 1 2 3 4 5, 5 फंदे सीधे, धागा आगे, 3 फंदे उल्टे, 1 2 3, 3 फंदे उल्टे। इसी को आगे आपने रिपीट करना है। पहले 2 फंदे को छोड़ के 5 फंदे सीधे, 3 फंदे उल्टे। इसी को आगे आपने रिपीट करना है। पूरे अपने फंदों में 5 फंदे सीधे, ये 5 फंदे मैं सीधे बना रही हूँ, ये 5 फंदे सीधे, 3 फंदे उल्टे, 3 फंदे उल्टे, 5 फंदे सीधे, 1 2 3 4 5, 5 फंदे सीधे, 3 फंदे उल्टे। लास्ट तक फ्रेंड्स ये आपने रिपीट करना है। ये मैं लास्ट में जहाँ आ गई, लास्ट में ऐसे 5 फंदे सीधे, ये 1 2 3 4 5, 5 फंदे सीधे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा। उल्टी साइड आ जाइए, धागा पीछे करेंगे, पहले फंदे को स्लिप करके। अब जैसे फंदे दिखेंगे वैसे ही आपने बनाने हैं। सीधे पर सीधे बनाएंगे और उल्टे पर उल्टे बनाएंगे। ये एक फंदा सीधा, और ये पांच फंदे जो उधर से हमने सीधे बनाए, इधर से उल्टे, ये पांच फंदे उल्टे, पांच फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच, पांच फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, पांच फंदे उल्टे, ये पांच फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे। जैसे फंदे दिखेंगे वैसे ही आपने रॉन्ग साइड से बनाना है। ये सेकंड रो जो आपको बता रही हूँ, यही उल्टी साइड से यही रो बनती जाएगी, उल्टे पर उल्टे, सीधे पर सीधे। डिज़ाइन की थर्ड रो सीधी साइड पहला फंदा उतारेंगे, धागा आगे करेंगे, एक फंदा उल्टा, धागे को पीछे करेंगे। अब पांच फंदों में डिज़ाइन बनाएंगे। पहले फंदे को सिलाई में सीधा करेंगे और बैक में सिलाई डाल के दो फंदे का एक बनाएंगे। धागा आगे करेंगे जहाँ जाली बनाएंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे करेंगे जहाँ जाली बनाएंगे, आगे सिलाई डाल के दो फंदे का एक बनाएंगे, ऐसे तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। आगे आपने पहले दो फंदे को छोड़ के ये आगे आपने रिपीट करते जाना है। पांच फंदों में डिज़ाइन बनाना है, तीन फंदे उल्टे। फिर से देख लीजिए कैसे करना है। पहले फंदे को सिलाई में आपने ऐसे सीधा कर लेना है और बैक में सिलाई डाल के दो का एक बनाना है, ऐसे। धागा आगे करना जहाँ जाली बनानी है, एक फंदा सीधा, धागे को आगे करना है, फिर जाली बनाएंगे, आगे से सिलाई डालनी है, दो फंदे का एक बनाना फ्रंट लूप से, ऐसे हमारे पांच के पांच फंदे जहाँ बन गए। धागा आगे करना, तीन फंदे उल्टे, इसी को आगे आपने रिपीट करना है। डिजाइन की फोर्थ रो रॉन्ग साइड, पहला फंदा उतारेंगे, जैसे फंदे दिखेंगे वैसे ही बनाएंगे। सेकंड रो जैसे ही आपने बनाना है, जैसे आपको मैंने सेकंड रो बताई, ये ये सीधा दिख रहा है, एक फंदा सीधा, पांच फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पाँच, जाली वाले फंदे जी पांच फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे। ये देख लीजिए, सीधे पर सीधे बनाने, उल्टे पर उल्टे बनाने, पांच फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे। फोर्थ रो को ऐसे आपने सेकंड रो जैसे ही रिपीट करते हुए कंप्लीट करनी है। ये मैंने फोर्थ रो कंप्लीट कर ली। तो फ्रेंड्स यही आपने चार सिलाई का जो डिज़ाइन है इसी को आगे आपने बनाते जाना है। ये जहाँ मैंने छः बार इसको रिपीट किया है, ये देख लीजिए, एक जाली, दो तीन चार पाँच छः, जहाँ तक छः बार। तो जितनी आपने लेंथ जहाँ सॉक्स की आपने बनानी है जितनी, तो उतनी बार आपने जहाँ डिज़ाइन डाल लेना है। तो इतना मैं छः बार इसको रिपीट करूँगी जहाँ तक। ये फ्रेंड्स मैंने छः बार डिज़ाइन को बना लिया है। तो अब हम ऊपर जहाँ एड़ी वाला पार्ट बनाएंगे, तो सबसे पहले हम ये फंदे जो है 49 इनका हमने हाफ हाफ करना है। तो इस साइड मेरे 25, तो इस, इस साइड मेरे ये 24। तो इतनी मैं सिलाई जहाँ मैंने हाफ हाफ कर लिए, तो एक फंदा इस साइड कम है तो जहाँ मैं बढ़ा लूँगी। तो अब फ्रेंड्स हमने इस बात का ध्यान रखना है कि जो एड़ी बनानी है दोनों सॉक्स की, एक एड़ी हम इन हाफ फंदों में ये जहाँ शुरू में बनाएंगे और दूसरी सॉक्स की हम एड़ी जहाँ बनाएंगे। तो जहाँ जो एड़ी बनानी है वो मैंने इस सॉक्स में जहाँ बना ली है। तो अब मैं जहाँ एड़ी बनाऊंगी, तो एड़ी मैंने येलो कलर से बनाई है, ये वाली दूसरे कलर से, तो इसलिए मैं जहाँ एड़ी बनाऊंगी। तो जहाँ मैंने अब जहाँ से टर्न कर लेना है, इन 25 फंदों को जो है हाफ फंदे, इनको ऐसे ही सिलाई में रहने देना है। तो यहीं से टर्न कर लेना है। तो मैंने जी येलो कलर का थ्रेड लगा दिया है, अब वाइट कलर को यहीं छोड़ देना है। तो अब ये जो 24 फंदे हैं इनमें एक फंदा मैं बढ़ा लूँगी, जहाँ उल्टा उल्टा बुनते हुए ये बीच में एक फंदा मैं बढ़ा लूँगी, जहाँ ये मैंने जहाँ से एक फंदा जे एक लूप उठा के जे मैंने एक जहाँ बढ़ा लिया। तो इस साइड भी हमारे 25 फंदे हो गए। ऐसे उल्टा बनाऊंगी और सीधी साइड सीधा बनाऊंगी। अब ये येलो के जो 25 फंदे हैं इन्हीं को आपने बनाना है, ये 25 फंदे ऐसे ही छोड़ देने हैं। तो जहाँ मैं 16 सिलाई बनाऊंगी येलो कलर से सीधा उल्टा बुनते हुए, सीधी साइड सीधा बुनूंगी और उल्टी साइड उल्टा बुन के जहाँ इसको कंप्लीट करूंगी। ये फ्रेंड्स मैंने जहाँ 16 सिलाई को कंप्लीट कर लिया है। तो आपको इसके दूसरे पार्ट में, दूसरी video में आगे फिर आगे की सॉक्स कैसे बनानी है वो बताऊंगी। ये जहाँ एड़ी और ये आगे का पार्ट कैसे हम बनाएंगे, ये जहाँ तक और ये वाले। तो आपको ये सॉक्स कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइए और video को शेयर कर दीजिए और लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.